नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Niraj sir में। जैसा कि आप सभी को विदित होगा, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 की घोषणा हो चुकी है। टोटल चार लोगों का नाम सामने आया है, जिसमें से चार नाम इस प्रकार हैं। बात करते हैं रोहित शर्मा की, जो कि क्रिकेट से संबंधित हैं, विनेश फोगाट रेसलिंग से संबंधित हैं, मनिका बत्रा टेबल टेनिस से संबंधित है और यम थांगावेलू ये पैरालंपिक से संबंधित हैं। इन्हें ही 2020 का पैरालंपिक यानी पैरालंपिक का राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है। अब बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की, तो ये कब से स्टार्ट हुआ है? तो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से इसकी शुरुआत हुई थी और सबसे पहला अवार्ड जो दिया गया था वो किसे दिया गया था? तो ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद जी को दिया गया था। ये चेस से संबंधित है, फर्स्ट विनर थे, ठीक है, फर्स्ट विनर थे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखना है। अब अगर बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कौन देता है, तो ये ministry of youth affairs and sports द्वारा जारी किया जाता है। अगर बात करते हैं किसकी स्मृति में दिया जाता है, तो भारत के भूतपूर्व पीएम यानी प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी की स्मृति में दिया जाता है। अगर बात करते हैं राजीव गांधी की, तो राजीव गांधी उन्नीस सौ चौरासी से नवासी के बीच देश के प्रधानमंत्री थे। ये किसान प्रधानमंत्री यानी फॉर्मर प्रेसिडेंट के रूप में भी जाने जाते हैं, ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की, तो इसमें टोटल राशि कितनी दी जाती है यानी धनराशि कास्ट प्राइस क्या है, तो साढ़े सात लाख रुपए नकद और एक पदक के साथ फाइनली सुशोभित किया जाता है। अगर बात करते हैं खेल के लिए कब दिया जाता है, तो खेल में उत्कृष्ट योगदान के लिए जिन बंदों को चार साल का एक्सपीरियंस हो जाता है और अच्छा प्रदर्शन करते हैं, उनको एक संस्था द्वारा, कार्यदायी संस्था बनाई जाती है और उसके थ्रू एक प्रोसीजर है, उसी के थ्रू दिया जाता है। नाडा अपना टेस्टिंग करेगी, उसके बाद बारह व्यक्तियों का एक समूह होगा जिसमें एक चेयरपर्सन होगा जो कि केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त होता है और साथ ही साथ बारह व्यक्तियों में चार ओलंपियन होते हैं, ठीक है, उन्हीं के थ्रू होता है, आगे हम बताते हैं। अगर बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की, तो अब तक लगभग टोटल अड़तीस व्यक्तियों को दिया जा चुका है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। बात करते हैं फर्स्ट विनर की, विश्वनाथन आनंद हैं। ये उन्नीस सौ इक्यानवे सॉरी उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय थे। सबसे युवा जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीते हैं वो हैं अभिनव बिंद्रा। ये शूटिंग से संबंधित हैं। अट्ठारह वर्ष की आयु में इन्होंने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार अपने नाम कर लिया था। नेक्स्ट बात करते हैं क्रिकेट के कौन कौन सी ऐसी हस्ती हैं जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजी जा चुकी हैं। तो सबसे पहले नाम आएगा मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर का। उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्हें खेल का सबसे बड़ा पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिल चुका है। एम एस धोनी जो अभी हाल ही में संन्यास की घोषणा की हैं, भारतीय लोकप्रिय कप्तान हैं। दो हज़ार सात में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। जबकि वर्तमान में भारतीय कप्तान विराट कोहली जी को दो हज़ार अट्ठारह में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा जा चुका था। ये थे क्रिकेटर की हस्तियां। जबकि जो चौथा क्रिकेटर में नाम जुड़ा है वो रोहित शर्मा है। रोहित शर्मा को दो हज़ार बीस का क्रिकेटर का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया जा रहा है, ठीक है।
दूसरा नाम जुड़ता है विनेश फोगाट का, जो कि रेसलिंग से संबंधित हैं, जबकि मनिका बात्रा टेबल टेनिस से संबंधित हैं और एम थांगावेलू ये पैरालंपिक से संबंधित हैं। यही चार पर्सन हैं जो करंट में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले हैं। 2020 की अगर बात करते हैं तो चार नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, रोहित शर्मा, विनेश फोगाट, मनिका बत्रा और एम थांगावेलू। अगर इनके नामों को याद कर लेते हैं, उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो पैरालंपियन की बात कर लेते हैं। पैरालंपियन यहाँ कौन कौन है, तो पैरालंपियन में एम थांगावेलू आती हैं। एम थांगावेलू ये दूसरी महिला हैं। पहली महिला की अगर बात करते हैं तो पहली महिला पैरालंपियन जो हैं उनका नाम आएगा दीपा मलिक, जो 2019 में पैरालंपिक सॉरी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला पैरालंपियन थीं। और जो पहले पैरालंपियन हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के विजेता वो है देवेंद्र जजारिया। देवेंद्र जजारिया 2017 में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं तो जो इसकी कार्यदायी संस्था है किस टाइप से मिलता है पुरस्कार, तो हमने जैसे कि पहले बताया है एक नॉमिनेशन संस्था होती है जो अपना रिपोर्ट देती है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी यानी नाडा को, NADA। नाडा ये इंडिया की है, जबकि अगर वर्ल्ड की बात करते हैं तो यहाँ वाडा आ जाता है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। ये अपने लेवल पे टेस्टिंग करती है और उसके अनुसार ही कार्य करती है। जब ये अपनी रिपोर्ट सौंप देती है उसके बाद बारह व्यक्तियों की एक कमेटी होती है, उसमें एक चेयरपर्सन होता है जो कि केंद्र सरकार द्वारा मनोनीत होता है, वो अपना फैसला लेता है और उसके अंडर में चार ओलंपियन होते हैं या फिर वो प्रीवियस विनर होते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के, उनके सहमति से ही ये पुरस्कार की घोषणा की जाती है। जबकि नाटा अपनी फाइनली रिपोर्ट देती है, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, ठीक है, डोपिंग की टेस्ट करती है, वही एजेंसी है, फाइनली रिपोर्ट लगाती है, तभी ये नाम स्वीकृत होता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सकें। शुभ रात्रि।